अगर आपके ईयर ऑफ बर्थ इनमें से कोई सा भी है, कौन से हैं वो? 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, 2014। आपका है या आपके परिवार में से किसी का है, नियर एंड डियर वंस का है, रिश्तेदारी में किसी का है, तो ये वीडियो आपके लिए है।
I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik.
आज बात होने वाली है कौन से chineseastrology के साइन की, वो है horse. हाँ जी, horse. मैंने कहा था ना मैं सबसे पहले अपना वाला ही स्टार्ट करूँगी। तो सबसे पहले आज हम जो बात करेंगे इन्हीं ईयर्स की बात करेंगे जो आते हैं अंडर horse. जैसे हम लोग 12 राशियों की बात करते हैं, ऐसे ही चाइना में 12 एनिमल्स के साइन की बात होती है और हर 12 साल के बाद वो एक एक करके रिपीट होते हैं। इस पूरी वीडियो में मैं क्या-क्या शेयर करने वाली हूँ, ये बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। एक्चुअली मैं शेयर करूँगी आपके ट्रेट्स क्या हैं, मतलब आपके ऐसे यूएसपीज़ क्या हैं जो आपके बड़े कमाल के ट्रेट्स हैं। मैं बात करूँगी आपकी shortcomings कहाँ हैं। मैं आपसे बात करूँगी आप 5 एलिमेंट्स में से कौन सा एलिमेंट है आपका, यानी chineseastrology एनिमल्स की तो बात करती करती है, उसके अलावा 5 एलिमेंट्स की भी बात करती है। वुड एलिमेंट है, फायर एलिमेंट है, वाटर एलिमेंट है, अर्थ एलिमेंट है और मेटल एलिमेंट है। तो ये पांचों की भी बात करती है। तो आप इनमें से कौन से वाले और उसमें ऐसे स्पेसिफिक क्या ट्रेट्स हैं आपके। इसके अलावा फेमस ऐसे लोग कौन से हैं जो कि horse ईयर्स में से पैदा हुए हैं, मतलब horse के इतने सारे सालों में से कौन से हैं जो बहुत फेमस हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे आपकी compatibility की, यानी आपकी love compatibility किस किस के साथ है, उनके भी मैं ईयर्स बता दूंगी आपको ताकि आपको समझ में आ पाए। प्लस आपके लिए लकी नंबर्स क्या हैं, आपके लिए लकी कलर्स क्या हैं, इसके अलावा कौन सी डायरेक्शन आपके लिए अच्छी रहेगी। प्लस चलते चलते वो सब लोग जो कहीं ना कहीं आपसे जुड़े हुए हैं, यानी कि अगर आप horse हैं या आप नहीं हैं और आपके घर में कोई ऐसा पर्सन है जो horse sign के अंडर आता है, तो आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगी ताकि अगर बनती ना भी हो तो एटलीस्ट कोशिश करेंगे तो वो बन पाएगी और किस तरह से बन पाएगी। तो कमाल की वीडियो होगी, मज़ेदार वीडियो होगी, थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं बहुत सारे पैरामीटर्स इसमें लेकर आ रही हूँ इंटरेस्टिंग बनाने के लिए और आपको आपकी खूबियाँ खामियाँ दोनों बताने के लिए। तो अगर आप horse sign के अंडर आते हैं, आपके अंदर बहुत सारी खूबियाँ हैं। कौन सी खूबियाँ हैं? सबसे पहले तो घोड़ा, वो कहते हैं ना घोड़े जैसी ताकत, घोड़े जैसी हिम्मत और घोड़े जैसी energy, वो बिल्कुल सही कहते हैं कि घोड़े की तरह काम करो, घोड़े की तरह चलो, भागो दौड़ो। तो जो भी लोग इस horse की कैटेगरी में आते हैं वो बहुत enthusiastic होते हैं, बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, पूरी तरह से कमिटेड होते हैं किस चीज़ को लेकर, अपने काम को लेकर, अपने गोल्स को लेकर, अपना प्लानिंग जो की है कि उसको मुझे इम्प्लीमेंट करना है। तो इनसे अच्छे इम्प्लीमेंटर्स नहीं होते काम को लेकर। स्ट्रांग होते हैं, पावरफुल होते हैं, एलिगेंट होते हैं और इंडिपेंडेंट भी होते हैं। करेज तो इनके अंदर बड़ी अच्छी होती है, कमाल की करेज होती है, enthusiastic भी होते हैं और ये सोशली जाने जाते हैं, पॉपुलर होते हैं, लोग इनको जानते हैं, पहचानते हैं, कहीं भी हों कहीं ना कहीं इनकी पहचान, जान पहचान अच्छी रहेगी और इनको अच्छा लगता है कि सोशल सर्कल्स में ये अपना नाम और अपना इज्जत और अपनी पहचान बना पाएँ इन, इनके कर्म, कर्म की वजह से, मतलब whatever they work, whatever they do. खुश हो गए ना, स्माइल आ गई। तो चलो अब मैं आपको ये बता देती हूँ वीकनेसेस क्या हैं। सबसे पहली चीज़, आप अपने इमोशंस को बिल्कुल हाइड नहीं कर पाते हो। मतलब अगर गुस्सा है तो चेहरे पे तुरंत से रिफ्लेक्ट हो जाएगा, नाराज़गी है तो रिफ्लेक्ट हो जाएगी, रोना आ रहा है तो रिफ्लेक्ट हो जाएगा ना, मतलब हर इमोशन ऐसे कमाल से झलक जाता है फटाफट से कि सामने वाला पर्सन तुरंत से भांप जाता है कि इस पर्सन में अब ये इमोशन है। बहुत ज़्यादा कहते हैं ना ओवर एम्बिशियस होते हो, मतलब एम्बिशंस को लेकर सब चीज़ें भूल दे भूल जाते हो। परिवार कहाँ है, लोग कहाँ हैं, क्या है, कुछ और कर्तव्य हैं भी कि नहीं है, वो सब साइडलाइन कर देते हो, अपने एम्बिशंस के पीछे भागते हो और मतलब भागते ही रहते हो घोड़े की तरह। बहुत बार आपको ओवर कॉन्फिडेंस जो है ना वो तंग करता है और उस ओवर कॉन्फिडेंस की बदौलत कई बार थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है। Last but not the least, थोड़े ना ज़्यादा ही आप सोफिस्टिकेटेड किस्म के लोग हो, मतलब हर किसी की तरह से नहीं हो, अपने ही धुन में, अपने ही मस्ती में, अपने ही मगन रहने वालों में, अपने ही तरीके से, अपनी ही नज़ाकत से या अपनी ही स्मार्टनेस से या अपनी ही बड़ी स्ट्रॉन्ग चॉइसेस के साथ गवर्न रहते हैं। अब आ जाते हैं हम पांचों एलिमेंट्स पे। तो अगर सपोज, अब जो मैं आपको साल बताऊंगी वो उस उस एलिमेंट से रिलेटेड होगा। अगर आपका जन्म हुआ है उन्नीस सौ छः, नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में या 1966 में, तो आप वुड horse कहलाते हो, वो वुड एलिमेंट से कनेक्टेड रहते हो। तो ऐसे में आप कैसे इंसान हो? आप इमेजिनेटिव हो, आप ऑब्जर्वेंट हो, आप परसेप्टिव हो, आप डिसीजन मेकर हो और आप एक बॉर्न लीडर हो।
अगर आपका जन्म हुआ है 1918, 1918, 1978 में, तो आप फायर horse की कैटेगरी में आते हो। ऐसे में आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं? आप बहुत इंटेलिजेंट हो, पैशनेट हो, बहुत एनर्जेटिक हो, बहुत सेंसिटिव भी हो और बहुत स्टेडफास्ट हो काम को करने में। अब आपका जन्म अगर हुआ है 1930 में और 1990 में, 1990 में, तो ऐसे में आप आते हो अर्थ एलिमेंट के साथ। अब अर्थ एलिमेंट होने के नाते आप कैसे इंसान हो? आप ऑप्टिमिस्टिक हो, आपके अंदर एक बहुत स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है जस्टिस करने का, मतलब आप किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते और आप एक टिपिकल उस तरह के इंसान हो जो काम दे दिया जाए करके ही रहोगे, मतलब उसको कंप्लीट किए बिना उठोगे ही नहीं। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट कैटेगरी पे जो कि है मेटल horse. और अगर आप मेटल horse की कैटेगरी में हैं तो that means आप 1910 में पैदा हुए हैं या फिर 1970 में पैदा हुए हैं। आप ऑप्टिमिस्टिक हो, साथ साथ में बहुत फ्रैंक नेचर के हो, मतलब मुंह पे बोलने वाले हो, बिंदास फ्रैंकली बोलते हो, आप कोई छल कपट नहीं करते, दिखावा नहीं करते, दोगली बात नहीं करते, सामने स्पष्टवादी की तरह रहते हो, ज़बान बहुत तेज़ चलती है फटाफट से। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट कैटेगरी है जो कि वाटर horse. और अगर आप वाटर horse की कैटेगरी में आते हो तो यानी आप, आप बहुत कंसिडरेट हो और आप बहुत सेल्फ सेक्रीफाइसिंग हो, बहुत ज़बरदस्त एम्बिशन पाले हुए हो और अपने हर एम्बिशन को कामयाबी की तरफ लेकर जाते ही जाते हो। चलिए जब हम बात करते हैं उन फेमस लोगों की जो कि horse के अंडर आते हैं, कौन है वो सब लोग? Stephen Hawking, Emma Watson, Jackie Chan, A R Rahman, Virender Sehwag, कमाल की बल्लेबाजी, राइट, एंड लारा दत्ता। तो ये सम नेम्स हैं, बहुत सारे नाम हैं, बट मुझे लगा थोड़े से गिने चुने नाम तो मैं एटलीस्ट दूं जो हर कोई जिनको जानता है, पहचानता है और रेजोनेट करता है। अब इसके बाद मैं आऊँगी करियर की चॉइसेस पे, यानी आपके लिए कौन से करियर अच्छे हैं। Before I move to this, एक छोटी सी अनाउंसमेंट, और अनाउंसमेंट वो ये है, जैसे आप मुझसे बार बार पूछ रहे थे मैम क्या इस बार workshop आएगी कि नहीं, नवरात्रों की workshop आएगी कि नहीं। डेफिनेटली आएगी नवरात्रों की workshop, और हट के आएगी, थोड़ी सी डिफरेंट आएगी, कोर्स की तरह से आएगी आपके पास। और एज it is जैसे हमने लास्ट टाइम किया था, ये इस बार वर्चुअल भी है, पीडीएफ भी है, आपको हर प्रैक्टिस से मैं रूबरू कराऊंगी। नॉट जस्ट दैट, आपको रिलीजन को स्पिरिचुअलिटी से कंबाइन करवाऊंगी और आप कैसे उन नौ दिनों को अपनी लाइफ में एक ट्रांसफॉर्मेशन होता हुआ देख सकते हैं, कैसे आप अपनी लाइफ में बेटर हो सकते हैं, बेटर टू बिकम बेस्ट हो सकते हैं। All of it we will be covering in these nine days. क्या कलर होगा, क्या मंत्रा चैंट होगा, उस मंत्रा से क्या इफेक्ट होगा, उस मंत्रा के अलावा हम उस पर्टिकुलर डे पे किस चीज़ का भोग लगाएंगे, यानी माँ को क्या अर्पण करेंगे, उसका सिंबल क्या है, वो सिंबल हमारी रियल लाइफ में कैसे कनेक्ट करता है और हम उसको कैसे दो चीज़ों को जोड़ पाएंगे, इन सब के बारे में बात होगी इस पर्टिकुलर workshop में। इंटरेस्टेड हो तो मैं लिंक दे दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर रजिस्टर कर सकते हैं। First come first serve basis पे है। तो चलिए जी, प्रोफेशंस की बात करते हैं। अगर आप horse हैं तो कौन से प्रोफेशंस हैं आपके लिए? ये सब प्रोफेशंस में आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। Journaling, publicist, performer, communicator, pilot, politician, artist, writer, tour operator, travel guides, architects and entrepreneurs. बड़ी लंबी लिस्ट है, काफ़ी कुछ कर सकते हैं। अब हम आते हैं आपके लिए लकी नंबर्स कौन से हैं। तो लकी नंबर्स हैं टू, थ्री एंड सेवन। और जो नंबर्स आपको अवॉइड करने हैं, जहाँ पे थोड़ी सी खटर पटर हो सकती है, वो हैं one, five and six. Colours कौन से हैं? येलो एंड ग्रीन हमेशा आपको हेल्प करेंगे। कोशिश करिएगा सफ़ेद रंग को थोड़ा अवॉइड करने की, because white से आपको पीस तो डेफिनेटली मिलेगी, लेकिन आप वो पीस संभाल नहीं पाएंगे। कौन सी डायरेक्शन है आपके लिए अच्छी, और डायरेक्शन क्यों बता रही हूँ? उस पर्टिकुलर डायरेक्शन में अगर आप अपने घर में, वर्क प्लेस पे, कहीं पे भी उस जगह बैठना शुरू करते हैं, या उस जगह अपना विजन बोर्ड लगाते हैं, या उस जगह आप बैठते हैं, या उस जगह बैठ के आप इवन प्लानिंग करते हैं, that's going to come up with lot of good results. कौन सी है वो direction? East, west, south. Avoid क्या करना है? नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट, ये दो डायरेक्शंस आपको अवॉइड करनी है। अब आपके लिए चलते हैं हम बेस्ट मैचेस की बात कर लें, यानी कौन सी love compatibility है, यानी कौन से ऐसे साइंस हैं जो आपके साथ जिनकी हमेशा बनने वाली है। चलिए वो बता दिए देती हूँ। वो है tiger, वो है goat और थर्ड है डॉग। अब अगर आप tiger के अंडर आते हैं तो ये वाले साल हैं आपके लिए। आप इनको यहीं पे पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और उसके बाद चेक करते चले जाइएगा कि आप इनमें से किसी में है कि नहीं है, ताकि आपको याद रहे, हो सकता है याद ना रहे बाद में। अब हम आ जाते हैं कि आपकी किन से बिल्कुल भी नहीं बनती, तो <laughs> उसमें सबसे पहले है रैट, फिर है ऑक्स, रूस्टर और horse की horse के साथ कम बनती है। यानी आप अगर 1966, मतलब मैं अगर 1966 में बॉर्न हुई हूँ तो जो मेरे साथ के लोग 1966 में बॉर्न हुए हैं तो मेरी ज़रा उनसे थोड़ी सी कम बनेगी। तो अब ये मुझे ना या मतलब सोचने पे मजबूर हो गया कि मेरे तो बहुत सारे क्लास के फ्रेंड्स और नोन फ्रेंड्स बहुत बड़े सारे 1966 वाले हैं। अब मैं सोच रही हूँ क्या मेरी बनती है कि नहीं बनती है। I think point to be thought about. चलिए जी, अब मैं आ जाती हूँ इस वीडियो के लास्ट पार्ट में जो मैंने कहा था, अगर आपके घर में कोई horse है, यानी आप हैं या कोई और है परिवार में है, और आपको उनके साथ अच्छी compatibility चाहिए, तो आपको क्या मैं टिप्स ऐसे दूंगी जिससे एटलीस्ट आपके अंदर सामंजस्य बना रहेगा, प्यार बना रहेगा, एक दूसरे की इज्जत बनी रहेगी। तो सबसे पहली चीज़, जो horse है ना, उनको बार बार एक रोमांटिक एटमॉस्फेयर बनाने की आदत है। मतलब उनको बहुत अच्छा लगता है अगर थोड़े थोड़े टाइम के बाद उन्हें ये कह दिया जाए कि अरे तुम बहुत अच्छे हो, you are wonderful, you are very good, you are doing really great. And उनके लिए एक एक आधी वीक में आउटिंग कर प्लान कर दी जाए, डिनर की, लंच की, कैंडल लाइट डिनर कर लिया जाए, उनको छोटा मोटा कोई गिफ्ट दे दिया जाए, या सिंपली उन्हें ये कह दिया जाए आप बहुत अच्छे हो, आप बहुत लाजवाब हो, बहुत अच्छा काम कर रहे हो। इतने में ही वो बड़े हैप्पी हो जाएंगे और आपके साथ देने के लिए तैयार हो जाएंगे। दूसरी चीज़, उनको झूठ बिल्कुल पसंद नहीं है, तो ऐसे में आप कोशिश करिएगा जो हैं वो स्पष्टवादी रहें। अगर आप आपने कुछ भी कहा और वो गलत कहा या झूठ कहा, वो इतने क्विक हैं पकड़ने में, इतनी जल्दी से ग्रास्प कर जाते हैं कि ऐसे में आप दोनों के बीच में दूरियां बनेंगी। तो कोशिश करिएगा जस्ट स्टे अप फ्रंट, जो है जैसा है सामने स्पष्ट रूप से कह दीजिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कभी भी मुंह मुंह पे राम बगल में छुरी वो वाला हिसाब मत करिएगा, बहुत जल्दी से पकड़े जाएंगे और सिर्फ पकड़े ही नहीं जाएंगे, आप उनकी नज़रों से, उनकी लाइफ से आप अलग हो जाएंगे। फिर उसके बाद उनको दोबारा अपने अंदर लाना, यानी आपको एक्सेप्ट करना उनकी इनर वर्ल्ड में नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होगा। Last but not the least, उनको ना बोरिंग लाइफ पसंद नहीं है बिल्कुल भी हॉर्सेस को। तो फिर वो क्या चाहते हैं? वो ये चाहते हैं कि बहुत सारे लोग जो उनके साथ जो है जुड़े हुए परिवार के लोग, फ्रेंड्स, वर्क प्लेस पे लोग, वो बड़ा इनोवेटिव तरीके से कुछ कुछ इनोवेशंस लाइफ में होती रहें। मतलब अगर आपका घर है तो उसमें इनोवेटिवली कुछ कुछ चेंजेस होते रहें रेगुलरली। वही नहीं उसी ढर्रे पे, मतलब जहाँ कमरे में सोफ़ा पड़ा है तो वहीं पड़ा है, फूलदान रखा है तो वहीं रखा है। तो चेंज, जो इनोवेशन और चेंज उनको पसंद आता है, उसकी वजह से आप उनके साथ कहते हैं ना रूबरू हो सकते हो, बातें कर सकते हो, डिस्कशंस कर सकते हो, बिकॉज कुछ भी नया मोटिवेटिंग एनकरेजिंग फैक्टर उनको हमेशा ल्योर करेगा to come to you and talk to you, because they are always agile and active in their thoughts. तो ये तो हो गई जी बात सारी कंप्लीट horse की। तो I am very sure इतने सारे मशवरे दे दिए, आप इसका इम्प्लीमेंटेशन कहीं ना कहीं तो करेंगे जो आपको फ़ायदा करे, या आपको करे, या फिर आपके जो घर के लोग हैं, अगर आप horse है तो ये वीडियो उनको शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी पहचान जाए कि आपको अच्छा क्या लगता है और आपको बुरा क्या लगता है। Thank you so very much, God bless you, thank you and wishing you happy Navratras which are upcoming. May God bless you. Stay abundant, stay blessed.